हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम Jagvinder है। EIGRP working पार्ट थ्री के इस वीडियो में चलिए हम सीखते हैं कि EIGRP best route calculation कैसे करता है। इस वीडियो में हम EIGRP के Metric Calculation के बारे में भी सीखेंगे। EIGRP working के अभी तक के वीडियोस में हमने सीखा कि EIGRP अपनी नेबर टेबल और टोपोलॉजी टेबल से रिलेटेड फंक्शंस कैसे परफॉर्म करता है, जैसे कि नेबर डिस्कवरी और टोपोलॉजी एक्सचेंज। और इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Routing टेबल से रिलेटेड फंक्शन यानी कि बेस्ट राउट कैलकुलेशन को, यानी कि ऐसे राउट्स जिनको Routing टेबल में जगह मिलती है। EIGRP best route calculation के लिए दो चीजों को यूज करता है, एक फॉर्मूला या एल्गोरिथम जिसे कि ड्यूल कहते हैं यानी कि डिफ्यूजिंग अपडेट एल्गोरिथम, और दूसरा कॉम्पोजिट Metric. EIGRP में यूज होने वाले Metric को कॉम्पोजिट Metric इसलिए कहा जाता है क्योंकि यहाँ पे Metric के मल्टीपल इनपुट्स होते हैं, यानी कि मल्टीपल Metric वैल्यूज या कंपोनेंट्स को बेस्ट राउट कैलकुलेशन के लिए यूज किया जाता है। जिन Metric कंपोनेंट्स या वैल्यूज को हम EIGRP metric में यूज कर सकते हैं वो हैं बैंडविड्थ, डिले, लोड और रिलायबिलिटी। सिस्को के कुछ पुराने डॉक्यूमेंट्स में ऐसा कहा गया है कि MTU को भी as a metric component use किया जा सकता है, लेकिन सिस्को के लेटेस्ट डॉक्यूमेंट्स में ये क्लियरली मेंशन्ड है कि MTU को as a metric input use नहीं किया जा सकता। इन वैल्यूज में से भी सिर्फ बैंडविड्थ और डिले को ही by default as a metric input या Metric कंपोनेंट यूज किया जाता है। अगर आप चाहें तो लोड और रिलायबिलिटी को भी यूज कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए सिस्को ही रिकमेंड नहीं करता है। चलिए अब हम EIGRP के Metric Calculation में यूज होने वाले फॉर्मूला को डिस्कस करते हैं। इसका फॉर्मूला आपके सामने स्क्रीन के ऊपर दिया हुआ है। सबसे पहले 10 रेज टू the power 7 और उसे डिवाइड किया जाता है लीस्ट बैंडविड्थ से प्लस क्यूमुलेटिव डिले, और इसकी जो वैल्यू आएगी उसे मल्टीप्लाई किया जाता है 256 से। यहाँ पे लीस्ट बैंडविड्थ का मतलब है कि किसी भी इंटरनेटवर्क में किसी एक राउट में अगर बहुत सारे लिंक्स यूज हो रहे हैं, यानी कि आपने देखा होगा कि इंटरनेटवर्क में एक network से दूसरे network में जाने के लिए बहुत सारे पाथ्स यूज होते हैं और किसी एक पाथ में अगर बहुत सारे राउटर्स कनेक्टेड हैं तो वो जरूर लिंक से कनेक्टेड होंगे। उन कनेक्टेड लिंक्स में से जिस लिंक पे बैंडविड्थ सबसे कम है उसे इस फॉर्मूला में यूज किया जाता है।
और क्यूमुलेटिव डिले सम टोटल होता है उन डिलेज का जो कि एक राउट में यूज होने वाले लिंक्स में पाए जाते हैं। अगर हम इसे शो कमांड से देखते हैं तो ये माइक्रोसेकंड्स में डिस्प्ले होते हैं, लेकिन जब हम इसको फॉर्मूला में यूज करते हैं तो ये टेंस ऑफ माइक्रोसेकंड्स में इस फॉर्मूला में यूज किए जाते हैं। चलिए इसे थोड़ा और डिटेल में डिस्कस करते हैं। मान लीजिए हमारे पास एक इंटरनेटवर्क है, इसमें राउटर ए को राउटर बी के साथ कनेक्टेड network तक पहुंचने के लिए जो भी लिंक्स अवेलेबल होंगे उनमें से ऐसे लिंक की बैंडविड्थ इस फॉर्मूला में पुट करनी होगी जो कि सबसे कम हो। जैसे कि इस सिनेरियो में 10 Mbps या 10 megabits per second Ethernet link सबसे स्लोएस्ट है। तो अगर हम इसको कैलकुलेट करें तो इस Mbps को हमें kbps में कन्वर्ट करना होगा, यानी कि मल्टीप्लाई विद 1000, और हमारी वैल्यू 10,000 kbps या 10 raised to the power 4 kbps बन जाएगी। इसको जब हम इस फॉर्मूला में पुट करेंगे तो आपका रिजल्ट 10 raised to the power 3 या 1000 kbps आएगा। इसी तरीके से क्यूमुलेटिव डिले की अगर हम बात करें तो सेम network के लिए अगर हम ये माने कि इस लिंक के ऊपर या network बी तक पहुंचने वाले लिंक्स के ऊपर जो सम टोटल ऑफ डिलेज आया है वो है 200 माइक्रोसेकंड्स, तो टेंस ऑफ माइक्रोसेकंड्स में अगर हम इसको कन्वर्ट करते हैं तो हमें सिंपली इसे डिवाइड बाई 10 करना होगा और ऐसा करने से 200 माइक्रोसेकंड्स 20 यूनिट्स या 20 टेंस ऑफ माइक्रोसेकंड्स में आ जाएंगे और इसे भी हम फॉर्मूला में पुट करेंगे। चलिए इसे हम एक एग्जांपल से समझते हैं। मान लीजिए हमारे पास ये एक network है जिसमें हमारे पास दो राउटर्स हैं, राउटर ए और राउटर बी। उसके साथ कनेक्टेड इंटरफेसेस और लिंक्स की बैंडविड्थ और डिले आपके सामने स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रही है। इस सिनेरियो में हम ये मानते हैं कि राउटर ए को राउटर बी के साथ कनेक्टेड एक सब network 192.168.10.0 जिसका कि मास्क या प्रीफिक्स लेंथ 24 है, इसका Metric कैलकुलेट करना है। हम इस सिनेरियो को सिंपल रखते हुए ये मान रहे हैं कि ये सब network बी के साथ डायरेक्टली कनेक्टेड है। अदरवाइज ऐसा भी हो सकता है कि इस network या सब network की इंफॉर्मेशन बी के पास अपडेट्स के थ्रू आई हो। बी के पास ये जो सब network की इंफॉर्मेशन है इसे वो ए को पास करता है, यानी कि वो बताता है कि सब network 192.168.10.0 तक पहुंचने के लिए जो वो बैंडविड्थ यूज कर रहा है वो है 1 लाख kbps और वहां पहुंचने के लिए लिंक के ऊपर जो डिले है वो है 100 माइक्रोसेकेंड्स। इसके बाद राउटर ए ये चेक करता है कि वो राउटर बी से कैसे कनेक्ट हो रहा है। राउटर ए और राउटर बी के बीच में जो लिंक है उसकी बैंडविड्थ है 1544 kbps, जो कि डिफॉल्ट सीरियल लिंक की बैंडविड्थ होती है और डिले है 30,000 microseconds. Router A sub network 192.168.10.0 तक पहुंचने के लिए लीस्ट बैंडविड्थ को चुनता है, तो उसे 1544 kbps यानी कि 1.544 Mbps और 1 लाख kbps यानी कि 100 Mbps में से एक को चुनना है। तो लीस्ट बैंडविड्थ यहाँ पे 1.544 Mbps है, इसीलिए इसे ही Metric Calculation के फॉर्मूला में लीस्ट बैंडविड्थ के रूप में फीड किया जाता है।
इसके अलावा जो दूसरी वैल्यू है, यानी कि डिले वैल्यू के लिए भी राउटर ए ये चेक करता है कि सब network 192.168.10.0 तक पहुँचने के लिए जो B sum total of delays advertise कर रहा है वो है 100 माइक्रोसेकंड्स, जबकि जो लिंक उसके और राउटर बी के बीच में है उसमें डिले 30,000 माइक्रोसेकंड्स है। तो राउटर ए इसको भी कन्वर्ट करता है इनटू टेंस ऑफ माइक्रोसेकंड्स, यानी कि रिजल्ट 3000 टेंस ऑफ माइक्रोसेकंड्स और 10 माइक्रोसेकंड्स आता है। और क्यूमुलेटिव डिले में इन दोनों वैल्यूज को ऐड किया जाता है और टोटल डिले आपके सामने आ गया है 3000 प्लस 10 यानी कि 3010 टेंस ऑफ माइक्रोसेकंड्स। अब इसे हम जरा Metric Calculation के फॉर्मूला में पुट करके देखते हैं। तो उसके लिए आपके सामने आपके स्क्रीन पर फॉर्मूला है। सबसे पहले हम लीस्ट बैंडविड्थ जो कि 1544 kbps है उसे लीस्ट बैंडविड्थ की जगह रखते हैं, यानी कि 10 raise to the power 7 divided by 1544। उसके बाद जो भी रिजल्ट आएगा उसे हम ऐड करेंगे 3000 प्लस 10 यानी कि 3010 टेंस ऑफ माइक्रोसेकंड से, और इन दोनों की जो वैल्यू आएगी या रिजल्ट आएगा उसे हम मल्टीप्लाई करेंगे 256 से। 10 raise to the power 7 divided by 1544 की जो वैल्यू आई वो है 6476। यहाँ पे मैं आपको एक और इम्पोर्टेंट बात बता दूं कि इसका जो एक्चुअल रिजल्ट आएगा वो आएगा 6476.68, लेकिन iOS उसे अपने आप से राउंड अप कर देता है और डॉट के आगे की वैल्यू यानी कि डॉट सिक्सटी एट को हटा देता है। जब आप इसका कैलकुलेशन करें या इसे चेक करना चाहें तो आप भी इसी तरीके से इसे कैलकुलेट कीजिएगा, अदरवाइज आपका रिजल्ट कुछ डिफरेंट आ सकता है। इसके बाद हम इसे ऐड करेंगे 3010 से और इन दोनों के एडिशन के बाद या सम के बाद जो भी रिजल्ट आएगा उसे हम मल्टीप्लाई करेंगे विद 256 और इसका रिजल्ट आपके सामने स्क्रीन पर है। जो Metric वैल्यू आएगी वो आएगी 2428416, यानी कि इतना कॉम्प्लेक्स कैलकुलेशन के बाद EIGRP बेस्ट राउट्स को अपने Routing टेबल में जगह देता है। आपको EIGRP के Routing टेबल में, जिसे कि हम कॉन्फ़िगरेशन करने के बाद चेक करेंगे, आपको ऐसी ही वैल्यूज देखने को मिलेंगी। क्वेश्चन टाइम, चलिए आप मुझे एक क्वेश्चन का आंसर दीजिए। आप मुझे बताइए कि EIGRP बाय डिफॉल्ट किन Metric कंपोनेंट्स को यूज करता है। आपकी ऑप्शंस हैं ए बैंडविड्थ, बी डिले या फिर C both bandwidth and delay. आप इस क्वेश्चन का आंसर नेक्स्ट 20 सेकंड्स में नीचे कमेंट्स में जरूर टाइप करें। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो आप लाइक बटन को प्रेस करना ना भूलें। नए और लेटेस्ट वीडियोस की इंफॉर्मेशन अपने मेल बॉक्स में पाने के लिए चैनल पे सब्सक्राइब करें। EIGRP वर्किंग के वीडियोस में हमने सीखा कि EIGRP अपनी वर्किंग के दौरान कैसे नेबर डिस्कवरी करता है, कैसे टोपोलॉजी एक्सचेंज करता है और इस वीडियो में हमने सीखा कि वो बेस्ट राउट की कैलकुलेशन कैसे करता है। तो इस वीडियो में इतना ही। Thanks for watching.